अगरू दस जोन मेंबर नेकी कामा करू थुलू एबे किन्तु आमें 353 लोको कामा करू चुँ 353 लोको मने कामा करू चुँ जोटे कि आमर बहुत बड़ा ग्रूप कोड़े कमपानी भाब करीवाब को चेश्टा करूचु कोड़े कमपानी हभाबली की सार्माने भी कही चुनतिया मुगू तांको सहाज्यर आमें करीपारीबू आउ आमरो बड़्शु को दस लोक्योतं का मने इंकम हो बाटा प्रा दाठ्चु आमें बाहर जाएंग शेल करूचु जोटी की ओरीश भीतर आ बाहर जादी आमें चारी मार श्टॉल करीबू ता दस लोक्योतं का आमें करीपारीबू आउ शेहितरे आमा स्ति लोक्योतं कारीकरी दिन मासुको पांचाहजार, साताहजा, दसाहजार भी कमें पर्चुन्दी जोटे के घरो रोस्षी वास करीवा सहीतर बाहर को जिब्भा को पडूनी घरे बश्षी करी काम कर्चुन्दी शासूसर भी खुशी स्वामी माने भी खुशी जोटे के पिलांका टीशन फीज देई पर चंदी पठा पर जनती के दीटा तिन्दे पिलाले पढ़ा ही पर नो थिले एपे किछी से टेंशन ही नहीं आई आम मानुको पढ़ा ही परूचु बाभी नो थिले आमको एत्ते खुशी दिनों के आशीव बोली करी आमक दीटा की पर चंदी यामको मुखी डाकी देई परिडिऻ के दो तोकी है डाकी थोले आई परिदा काली परेजी जे मुरराले घेका मुर आलकलार सरास मेले अरे तिली आई दवले क commence मेले असे वह तोकी है खुशी में तोकी आआशी ले ऐटि थो तमको सनमान्ता करा जीए प्रोग्राम हुए जोटा डबलू पावर विमन प्रोफेशनल्स मानांक पाई आउजे नित जोटा अमारो एचारडी रबेस्ट प्राक्टिस दीटा को मिसे किरी प्राथमानदर प्राइँ पाईँ कर्चि वेनित टुट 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 शोटा अची बबूट बढ़ बोड़ लगवा जोटा अच्छिन्थीं कहें जे स्ट्री लोका मने केमती कर्ज स्थाली रे एककोल भागी दर ही परुए आमरे मध्यों तुट थै निवड लेवल ने बहुत भालका मो करचिंधी बहुत चुट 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 जिनसों बनुच को भी सभाइगास्वर हो बा कठा रहो तो है लो में व्यार में उमस्त तांको प्रेसिडेट करुछु तांको दो सियार लखायें क्याश्ष प्राइस माद जो एब अब अ Actually National HRD Network is a national level organization which does work for in the field of HRD, how to bring mainstream HRD into the areas of work and this is one of our chapters. So Bhubaneshwar chapter, we do two flagship programs every year. One is Zenith, which is basically reward and recognition program of the best HR practices and the second is W Power, which is basically celebrating impact of women or women empowerment. This year after a hiatus of two years COVID restricted things, we have come up with Venith 2023. Venith is basically a combination of Zenith and women power. So this year, this session is, we have devoted it for diversity. So gender diversity in particular, what are the best practices happening across companies, how corporates are achieving this. So that's one point. Second and more importantly, we have tried to do a study of the micro-level women entrepreneurs and we are honoring today most of the 10 SHG people. So we have done a thorough research on the kind of adversities they face, the challenges they face and how they have come up. So based on that, we have this present. We will be recognizing this on this platform. Yeah! I do. A I did. I did.